तो welcome back to my YouTube channel and आज की वीडियो भी इंटरेस्टिंग रहने वाली है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। एंड जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इससे बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। तो फर्स्ट अपडेट निकल कर आती है क्रांतिवीर को लेके। जो क्रांतिवीर है उन्होंने ज्वाइन कर ली है केमेनी स्पोर्ट्स एंड वो आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा। एंड आप लोगों को भी पता ही है जो टीम Soul है उनका एक सीनियर लाइनअप बनने वाला था एंड ऐसी कुछ बातें हमारे को सुनने में आई थी। तो फाइनली जो लाइनअप है वो हमारे को खेलते हुए दिखाई दिया स्क्रिम्स में एंड वो आप लोगों को स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। एंड आप लोगों को भी पता ही है जो RNT है उनके साथ भी कोई दो न्यू प्लेयर हमारे को खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं। एंड मेरे को जहां तक पता लगा इनमें से एक प्लेयर एमजी एंड देखते हैं इसके ऊपर क्या रहता है। एंड इसके बाद हमारे को जो टी एक्स है उनके साथ भी एक प्लेयर खेलते हुए दिखाई दिए जिनका नाम था T X old player OG. And जब हम उनका बायो चेक करते हैं तो उसमें 420 ओपी लिखा आ रहा था। एंड देखते हैं वो ट्राई आउट्स वगैरह दे रहे हैं या फिर क्या सीन इस पे आगे रहता है। एंड जो केमेनी स्पोर्ट्स है उनमें भी हमारे को दो न्यू प्लेयर खेलते हुए दिखाई दिए, तो देखते हैं इसके अंदर अब क्या आगे होने वाला है। तो जो Scout है उन्होंने बात करी थी अपनी गलतियों के बारे में एंड टी एक्स की परफॉर्मेंस पे उन्होंने बात करी, उन्होंने क्या बोला वो आप लोग देख सकते।
नोटिफिकेशन भेजना बोल। अभी कम अभी आ रहा है परफॉर्मेंस। अरे रुको यार, तुम मुझे एक बात बताओ यार, अभी कर रहे हैं ना चीज़ें, पॉजिटिव रहो यार। पता है हम लोग, मैं खुद लैक कर रहा हूँ, हर चीज़ कर रहे कर रहे धीरे धीरे कर रहे यार। तुम थोड़ा थोड़ा सब्र रखो ना यार, अगले मेजर से पहले रेडी हो जाएगी टीम, अगले मेजर से पहले टीम रेडी हो जाएगी।
एंड इसके बाद 90% का बोनस भी मिलने वाला है। ई स्पोर्ट्स के मैचेस भी लाइव देख सकते हो, तो जल्दी जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा। एंड इसके बाद कुछ लीक्स निकल कर आ रही है दलजीत को लेके, तो उन्होंने अपना बायो चेंज कर दिया एंड वो आप लोगों को स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। एंड ऐसी कुछ लीक्स हमारे को मिल रही हैं कि जो दलजीत हैं वो लीव करने वाले हैं VLT को। एंड देखते हैं इसके ऊपर क्या कंफर्मेशन हमें देखने को मिलती है। एंड इसके बाद आप लोगों को भी पता ही है जो Udog है उन पे हमारे को एलिगेशंस लगती हुई दिखाई दी थी। तो हमारे को एक ऑफिशियल नोटिस देखने को मिला जिसमें लिखा हुआ था team Udog has been penalised with a suspension until further notice for the violation of tournament rules and further decision on the situation is yet to be made as it is under investigation. And वो आप लोगों को स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। एंड इसके बाद जो सिड भाई हैं एंड जो टी एस एम नील स्टार है उन्होंने इस चीज़ के ऊपर रिप्लाई किया था एंड उन्होंने कुछ स्टोरीज लगाई थी जो आप लोगों को। एंड इसके बाद बहुत ज़्यादा लोग यार अब्यूज़ कर रहे थे Udog के प्लेयर्स को। तो इसी चीज़ के ऊपर जो कुल है उन्होंने एक पोस्ट किया था जिसमें उन्होंने बताया था कि उनको कुछ बातें क्लियर करनी है Udog सिचुएशन पे एंड उनके पास कोई सॉलिड प्रूफ किसी ने अभी तक प्रोवाइड नहीं करे हैं जिससे ये प्रूफ हो कि वो हैकर्स हैं। एंड इसके बाद उन्होंने लिखा हुआ था कि यार किसी को भी अभी ऐसे अब्यूज़ मत करो एंड वो भी कोऑपरेट कर रहे हैं उनके साथ एंड ऑफिशियल अनाउंसमेंट की वेट करते हैं एंड देखते हैं इस मैटर के ऊपर आगे क्या रहता है। एंड इसके बाद नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है मेजी को लेके। तो बहुत लोग बोल रहे थे कि जो क्लच गॉड है उनको टीम चेंज करनी चाहिए क्योंकि वो मेन लाइनअप के अंदर नहीं खेल रहे हैं। तो इसके ऊपर जो मेजी है उन्होंने बहुत ही क्लियर रिप्लाई किया है। उन्होंने
क्लच गॉड को दूसरी टीम जाना चाहिए ऐसा नहीं है, अगर वो गॉडलाइक के साथ रहना चाह रहा है तो ऑब्वियसली रहेगा ही, ऐसा थोड़ी ना कुछ है कि आ, तुम बोल दो कि हाँ ठीक है वो अच्छा नहीं खेल रहा है या फिर उसको मेन लाइनअप में नहीं ले रहे तो वो किसी और लाइनअप में चला जाए, ऐसा नहीं होता ना। अगले जितने भी इवेंट्स आने वाले मोस्ट प्रोबेबली जहां तक मुझे उम्मीद है वो फाइव मैन रोस्टर होने वाले हैं, क्योंकि ऑब्वियसली ग्लोबल सीडिंग्स होनी है तो उसके लिए फाइव मैन रोस्टर रहेगा ही रहेगा। तो ऐसा नहीं है कि क्लच गॉड को कहीं जाना होगा या जी गॉड को कहीं जाना होगा। अगर फाइव मैन रोस्टर है और साथ में एक कोच भी है तो सोचो घातक की जगह अगर जी गॉड को ही उसमें डाल दिया तो छह के छह प्लेयर रहेंगे, किसी की भी जरूरत रहेगी तो ट्राई कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि कोई जो मेन लाइनअप में नहीं खेल रहा है इसका मतलब ये थोड़ी ना कि कुछ किसी और लाइनअप में जाना चाहिए। इस तरीके से तो नोवा ने जो दो अपने दस बंदे उठा रखे हैं, दस में से चार ही खेलते हैं ना, बाकी क्या छह करें, छोड़ के चले जाएं। तो ऐसा नहीं होता ना कि बार बार चेंज कर करके हम कर सकते हैं।
तो बस गाइज अभी के लिए मेरे पास इतनी न्यूज़ थी, आगे कोई और अपडेट मिलेगी तो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा। तब तक के लिए यार वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना।